हाय फ्रेंड, ये देखिए आज एक sony bravia का सेट लेके आया हूँ जिसका मॉडल नंबर है K L V four zero two B. Sony Bravia का एक एलईडी है। इसका जो प्रॉब्लम है ये देख लीजिए। इसका पावर दे दिया लेकिन इसका देखिए कोई लाइट नहीं आ रहा है। इसका स्टैंड बाय लाइट जो है वो नहीं आ रहा है। इसका एक्चुअली प्रॉब्लम है ये सेट डेड है। चलिए कैसे आप चेक करेंगे आपको स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में दिखा देता हूँ। ये सेट पहले से स्क्रू को ओपन करके रखा हूँ मैं। पहले पावर सप्लाई के कॉर्ड को ओपन करते हैं। चलिए पहले इसका कंडेंसर को देख लेते हैं, कैपेसिटर में चार्ज है या नहीं। कैपेसिटर में चार्ज नहीं है, नहीं है। चलिए अभी स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं। पहले तो चेक करना है इसका कैपेसिटर में चार्ज नहीं है। पहले हम लोग एक पहले इसको और देते हैं। और देने के बाद देख कैपेसिटर में चार्ज आ रहा है कि नहीं देख लें। ये देखिए, ये यहाँ पर वोल्टेज नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये फ्यूज़ शायद उड़ गया। देख लेते हैं। ये फ्यूज़ ब्लो हो गया। इसका मतलब यहाँ पर ये पावर सप्लाई पे कुछ शॉर्ट है, इसके वजह से ये फ्यूज़ उड़ गया। चलिए अभी स्टेप बाय स्टेप इसे देखते हैं कहाँ पर क्या है।
दोस्तों ये वीडियो दो पार्टों में, दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया था। एक में आपको फॉल्ट फाइंड करके दिखा देंगे, दूसरे में आपको इसका जो सॉल्यूशन है कैसे करना है वो दिखाएंगे। एक पावर सप्लाई है जिसमें बैकलाइट का सेक्शन है और मेन आउटपुट है पावर का। चलिए इसका जो पहले चेक कर लेते हैं इसका सेकेंडरी पार्ट। सेकेंडरी पार्ट में अगर कुछ शॉर्टेज है तो मॉसफेट टॉसफेट टूट सकते हैं। पहले सेकेंडरी पार्ट को देख लेते हैं। ये देखिए सेकेंडरी पार्ट में शॉर्टेज नहीं है, ठीक है, देख लिया, इसमें शॉर्टेज नहीं है। ये तो बैकलाइट सेक्शन चला गया, इसमें भी शॉर्टेज नहीं है। चलिए अभी प्राइमरी पार्ट को देखते हैं। प्राइमरी पार्ट को पहले जो मॉसफेट है वो मॉसफेट को पहले हम लोग चेक करेंगे। यहाँ पर है मॉसफेट, देखिए इसका मॉसफेट जो है वो भी शॉर्टेज नहीं है, मॉसफेट शॉर्ट नहीं हुआ, इसका मतलब इधर नहीं शॉर्ट हुआ। इसका जो मेन रेक्टिफायर है इस सेक्शन में शॉर्ट हुआ। चलिए इसको सेक्शन के देख लेंगे, पहले कैपेसिटर को देख लेते हैं। कैपेसिटर में भी शॉर्ट नहीं है, ठीक है। ये रेक्टिफायर को देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर जो रेक्टिफायर है ये रेक्टिफायर का ही प्रॉब्लम है, ये रेक्टिफायर शॉर्ट दिखा रहा है। तो पहले हम लोग रेक्टिफायर को ओपन करके देख लेते हैं। हाँ, ये रेक्टिफायर को पहले ओपन करके देख लेते हैं, उसके बाद जो है इसको अगर सही है तो ठीक है, नहीं तो इसको चेंज करना पड़ेगा। चलिए रेक्टिफायर को खोल के देख लेते हैं।
अभी ये रेक्टिफायर देखिए ओपन हो गया। अब रेक्टिफायर को टेस्ट करेंगे, देख लीजिए। ये देखिए एक साइड इसका शॉर्ट हो गया, बाकी साइड ठीक है, लेकिन ये साइड शॉर्ट हो गया। तो ये रेक्टिफायर को अभी चेंज करना पड़ेगा। उसके बाद चलिए देखते हैं क्या होता है। चलिए उसकी जगह के यहाँ पर एक रेक्टिफायर मेरे पास है, यही लगा देते हैं। लेकिन रेक्टिफायर चेंज करने से पहले एक बार चेक कर लीजिए यहाँ पर शॉर्ट तो नहीं है। ये देख लीजिए, देखिए यहाँ पर कोई शॉर्टेज नहीं है, ठीक है। अभी हम लोग ये रेक्टिफायर को चेंज करेंगे। पहले यहाँ पर देखिए ये प्लस पॉइंट है, ये देख लीजिए, ये देखिए इसका प्लस और ये माइनस, यहाँ पर प्लस लिखा हुआ है ये देखिए, और ये माइनस, ये दोनों देख के ही रेक्टिफायर लगाएंगे, नहीं तो आपका फ्यूज़ उड़ जाएगा। ये तो दोस्तों एक बात बताना चाह रहा हूँ, अगर कोई भी सेट का पावर सप्लाई मिले और आप स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे तो कोई भी पावर सप्लाई आपके लिए मुश्किल नहीं होगा। ध्यान से चेक करिएगा तो कोई भी पावर सप्लाई आपके लिए रिपेयर करने के लिए मुश्किल नहीं होगा। चलिए अभी और एक काम बाकी है, यहाँ पर जो फ्यूज़ है इसे भी चेंज करना पड़ेगा। चलिए इसके जगह पर एक फ्यूज़ भी लगा देता हूँ। ठीक है, अभी फ्यूज़ भी लगा दिया। चलिए अभी इसे पावर सप्लाई देके एक बार टेस्ट करेंगे, उसके बाद ठीक है एक बार पावर सप्लाई देके टेस्ट करेंगे, उसके बाद मेन लाइन से जोड़ देंगे। दोस्तों एक बात बता दे रहा हूँ, अगर आपके पास सीरीज़ कनेक्शन है तो ट्राई कीजिएगा कि सीरीज़ के साथ ही कनेक्ट कीजिए, क्योंकि पावर सप्लाई अगर और दूसरा कोई कंपोनेंट शॉर्ट होगा तो आपका मेन फ्यूज़ भी जा सकते हैं। ये देखिए हमारा पावर सप्लाई अभी ओके हो गया। ठीक है, चलिए अभी इसको मेन पी सी बी से जोड़ देता हूँ।
चलिए एक स्क्रू भी यहाँ पर लगा देता हूँ ताकि बोर्ड इधर उधर ना हो। इसको चलिए पावर सप्लाई दे देता हूँ। ये देखिए सेट अभी ऑन हो गया, ये आपको दिखाई दे रहा है। चलिए बंद करके दिखा देता हूँ। ये देखिए नो सिग्नल भी आ रहा है, वीडियो भी आ रहा है। एक बार फिर से बंद करके दिखा देता हूँ, ये देख लीजिए। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कर दीजिएगा। Thank you.